Hi everyone, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। आज मैं आपको सिखाऊंगी एक और तरीका sui se फंदों को बंद करने का। मैंने एक पहले भी सिखाया हुआ है, उसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप सर्च कर सकते हैं। इसी वीडियो के टाइटल से तकरीबन सेम ही होता है, bind off with tapestry needle, sui se फंदों को बंद करना। अब ये देखें, ये st-, अ, Stockinette Stitch पे सिखा रही हूँ, वो मैंने एक सीधे एक उल्टे पे सिखाया हुआ है। तरीका वो भी आसान है, ये भी आसान है, आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी तरीके हैं, अगर आपने सीखने हैं तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा। This is a bind off with a tapestry needle. This bind off is used when you need a stretchy bind off, like a, a collar, neck collar or a top of the socks. गले का जो होता है कॉलर होता है, बॉर्डर होता है V neck, राउंड नेक का, उसके लिए किसी भी स्वेटर के गले का और सॉक्स का, क्योंकि वो फिर आसानी होती है पहनने में, टाइट नहीं होता ज्यादा। Bindoff ज्यादातर टाइट हो जाते हैं ना, इसलिए ये ज्यादा बहुत ही stretchy bind off है। अब आप क्या करेंगे, आपने धागा काट लेना है। You will cut the yarn and you will how, how you will cut the yarn. आप कैसे काटेंगे, आपको कित-, कैसे पता चले कितना धागा है। एक दफा, एक दफा, दो दफा, तीन दफा और मैं एहतियातन चार दफा भी काटती हूँ। बट मेरे पास ये एक्स्ट्रा है, this is extra thread I have, क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा पीस बचा था जिसपे मैं आपको सिखा रही हूँ। You need to just do like this, one two three four, बस इतना करके आप धागा काट लेंगे और उसके बाद फिर ये मेथड इस्तेमाल करेंगे, आप सीना शुरू करेंगे। अभी हम इसको शी-, सीना शुरू करते हैं, बहुत ही आसान, ईजीएस्ट मेथड। ये देखें, sui को आपने पर्ल वाइज डालना है। पर्ल वाइज मतलब, पर्ल मतलब उल्टा फंदा। Put the needle purl wise as if to purl, like this, like this. Okay, now pull it out, धागे को खींच लें आप इस तरह से। पर्ल जैसे उल्टा फंदा बुनते हैं, डाला धागा दो फंदों में। Now knit wise we will put the needle to this stitch. अब जैसे सीधा फंदा बुनते हैं इसी तरह से sui डालेंगे इस वाले फंदे। फोकस कीजिएगा, मैं कोशिश कर रही हूँ बिगनर्स को भी आसानी से समझ में आए, स्लो स्लो समझा रही हूँ। Now drop this down, इसको नीचे गिरा दें, ठीक है। ग्रिप आपने जो लग-, रखनी है ना, अ, ज्यादा लूज रखनी है ना ज्यादा टाइट रखनी है, not too tight not too loose. फिर से रिपीट द सेम स्टेप।
Put the needle purl wise into two stitches. दो फंदों में आपने सिलाई डालनी है, जैसे हम फंदे को उल्टा बुनते हैं इस तरह से, ठीक है। अब इस फंदे में आपने इस तरह से, जैसे फंदे को सीधा बुनते हैं ना नेट वाइज, इस तरह से डाल के खींचना है, ना ज़्यादा टू लूज ना ज़्यादा टाइट। फिर इसको ड्रॉप कर दें। Keep doing it, you will enjoy this. आपने एक दफ़ा सीख लिया, आपको मज़ा आएगा ये करने में, ये वाला बाइंड ऑफ। फिर इस तरह से, फिर से इस तरह से, सॉरी, इंटू टू stits, इसको ड्रॉप करके फिर से ये देखें, बिल्कुल निडल जैसा ही बाइंड ऑफ का शेप आता है इस तरह से। फिर से इस तरह से खींचें इसको, दो फंदों में पर्ल वाइज सिलाई डालेंगे और फिर इसको नेट वाइज डाल के और फंदे को ड्रॉप कर देंगे। Put the needle purl wise into two stitches, दो फंदों में निडल डालेंगे, खींचेंगे धागे को, ना ज़्यादा लूज़ ना ज़्यादा टाइट, और फिर इसको पर्ल वाइज निडल डाल के इस तरह से धागा निकाल के इसको ड्रॉप कर देंगे। फिर से इस तरह से सिलाई सुई डालेंगे। मैं बिगनर के लिए पूरी सिलाई आपको करके दिखाऊंगी ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। फिर से, और मैं इसकी दोनों साइड्स भी आपको दिखाऊंगी कि उसका शेप क्या आता है। इस तरह से इसको ड्रॉप कर देंगे। अगेन कीप रिपीटिंग। अब मैं थोड़ा सा लास्ट में आपको दिखाना चाह रही हूँ ताकि बिगनर कंफ्यूज ना हो कि आखिर में फिर बंद कैसे होगा। इसी तरह ही बस दो फंदों में डाल के पहले पर्ल वाइज जैसे उल्टा फंदा बुनते हैं, और फिर नेट वाइज जैसे सीधा फंदा बुनते हैं इस तरह से निडल डाल के फंदे को ड्रॉप करते जाना है। सही है। बस आखिर में इतना कोई मुश्किल नहीं है, बस इस तरह से ही आपने करते जाना है आखिर तक। ये देखें इस तरह से, ठीक है। अब सॉरी, अब मैं आपको दिखाती हूँ। अब सीधा बंद तो हो गया, बस अपने बाइंड ऑफ कर देना है और सिक्योर कर देना है इसको। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका शेप दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह का इसका शेप आता है और ये देखिए कितना स्ट्रेची है। आप खुद बा-, अ, का, Cast on देख लें और उसके बाद बाइंड ऑफ देख लें कि किस तरह स्ट्रेची है। इस मेथड को आप ज़रूर इस्तेमाल करें और मेरे साथ मेरे Instagram पेज पे ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपका किस तरह से बाइंड ऑफ निकला है और कोई और भी मेथड सीखना है तो आप नीचे कमेंट करते हैं, अ, या मेरे Instagram पेज में मुझे मैसेज कर दें। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।